हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में अपन सीखने वाले हैं phrasal verb. Phrasal verb जो कि आरबीएससी बोर्ड class 12th के सिलेबस में है और class 12th में दो नंबर के क्वेश्चंस phrasal verb से पूछे जाएंगे। तो class 12th के सिलेबस में जो phrasal verb शामिल है वो आप देख सकते हो। ये सात तरह की मेन वर्ब है और इन सात तरह की मेन वर्ब से जो महत्वपूर्ण phrasal verb बनने वाली है वो इस वीडियो में अपन चर्चा करेंगे, उसके एग्जाम्पल भी अपन देखेंगे। तो देखिए सात तरह की ये जो मेन वर्ब है इनसे phrasal verb कौन-कौन सी बनेगी वो अपन आगे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखिए एक नंबर पे ब्रेक, उसके बाद देखिए ब्रिंग, उसके बाद कैरी, कम, गेट, पुट और टर्न। ये सात तरह की है। सबसे पहले अपन ब्रेक से करते हैं। तो ब्रेक से बात करें तो यानी कि चार पांच यानी कि महत्वपूर्ण, वैसे बहुत सारी phrasal verb बनती है ब्रेक से, लेकिन इस वीडियो के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट जो phrasal verb है जो एनुअल एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना रखता है उसी phrasal verb को यहाँ पे शामिल किया है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं ब्रेक। ब्रेक का मतलब होता है छुड़ा करके भाग जाना। तो देखिए यहाँ पे ब्रेक अवे, ब्रेक अवे का मतलब क्या होता है, छुड़ा करके भाग जाना। तो देखिए the police officer ask the jailer, police officer ने जेलर से पूछा how the prisoners had broken away, कैसे प्रिजनर्स है, कैदी है वो ब्रोकन अवे हो गए, फ्रॉम कहाँ से, जेल से। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स आपको खास तौर से टेंस का ज़रूर ध्यान रखना है। जैसे हेड दिया है तो हेड के साथ ब्रेक अवे नहीं आएगा, हेड के साथ थर्ड फॉर्म आएगी, ब्रेक ब्रोक ब्रोकन। तो क्या हो जाएगा, ब्रोकन अवे। कि पुलिस ऑफिसर ने जेलर से पूछा कि प्रिजनर्स कैसे ब्रोकन अवे कर गए जेल से, कैसे जेल को छुड़ा करके भाग गए। अब नेक्स्ट देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, ब्रेक डाउन का मतलब आगे देखिए, ब्रेक डाउन का मतलब होता है, एक तो होता है नष्ट करना के अर्थ में, एक होता है कोई मशीन का खराब हो जाना। मशीन खराब हो जाना वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इन दोनों के एग्जाम्पल देखेंगे कि my scooter broke down on the way yesterday. कोई मशीन खराब हो जाना या कोई गाड़ी खराब हो जाना, उसके लिए अपन क्या करेंगे, यानी ब्रोक डाउन, ब्रेक डाउन करेंगे। तो मेरा जो स्कूटर है वो ब्रोक डाउन हो गया, मतलब ख़राब हो गया। स्कूटर क्या है, एक तरह की मशीन है। On the way yesterday, yesterday दिया है तो ब्रेक का क्या बन जाएगा, सेकंड पास्ट बन जाएगा कि मेरा स्कूटर ब्रोक डाउन हो गया, ख़राब हो गया, कब, येस्टरडे। अब अगला एक देखिए नष्ट करने के अर्थ में, they were breaking down to alluring beauty.
of the city, जो आकर्षित करने वाली जो सुंदरता है शहर की, उसको वे लोग क्या कर रहे हैं, ब्रेकिंग डाउन कर रहे हैं, नष्ट कर रहे हैं। तो वॉज वर के साथ आईएनजी लगा है तो ब्रेकिंग डाउन। अगला देखिए ब्रेक ऑफ। ब्रेक ऑफ का मतलब एक होता है समाप्त करने के अर्थ में और एक होता है त्यागने के अर्थ में। जैसे Maharana Pratap had broken off, had के साथ क्या लगेगा, थर्ड फॉर्म, कि महाराणा प्रताप ने ब्रोकन ऑफ कर दिया, त्याग दिया all comforts of India, India के जितने भी ऐशो आराम थे उन सबको यानी कि महाराणा प्रताप ने ब्रोकन ऑफ कर दिया, त्याग दिया। अगला देखिए समाप्त करने के अर्थ में, जैसे Rahul Gandhi broke off, break broke off, sorry Rahul Gandhi ने ब्रोक ऑफ कर दिया, समाप्त कर दी ही जर्नी को, अपनी यात्रा को, in the middle of the way, रास्ते के बीच में ही। तो इस तरह से ये ब्रेक ऑफ का हो गया। अगला देखिए ब्रेक आउट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एनुअल एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना रखता है। ब्रेकआउट मतलब किसी महामारी का फैलना, जैसे corona virus broke out, corona virus फैल गया लास्ट ईयर, पिछले साल, इन द वर्ल्ड, वर्ल्ड के अंदर, तो यहाँ ब्रोक आउट हो गया, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब आगे अपन पढ़ते हैं, जैसे एवरी ईयर प्रेजेंट में हो गया ये, प्रत्येक साल malaria breaks out in winter, प्रत्येक साल मलेरिया कब ब्रेक आउट होता है, फैलता है, विंटर में फैलता है, तो यहाँ पे ब्रेक्स आउट हो जाएगा क्योंकि एवरी प्रेजेंट पे दिया है। अगला देखिए ब्रेक इनटू, वेरी इंपॉर्टेंट है। ब्रेक इनटू का मतलब होता है जबरदस्ती अंदर घुसना, जैसे the thief broke into, यानी कि चोर है वो ब्रोक इनटू मतलब जबरदस्ती अंदर घुस गया घर में, एंड टुक अवे ले गया ऑल द ऑर्नामेंट्स, जितने भी यानी ऑर्नामेंट्स थे यानी कि ज्वेलरीज थे वो ले गया। अगला देखिए ब्रेक विद, ब्रेक विद का मतलब शत्रुता के कारण, दुश्मनी के कारण अलग होना। जैसे you break with your friend because of enmity, कि आप ब्रेक विद हो गए मतलब दुश्मनी के कारण अलग हो गए, किससे, अपने दोस्त से, because of enmity, किसके कारण, अपनी दुश्मनी के कारण। अगला देखिए ब्रेकअप। ब्रेकअप का मतलब देखिए स्टूडेंट्स दो अर्थ होते हैं, एक तो टुकड़े टुकड़े करना और एक किसी से ब्रेकअप कर देना, रिश्ता तोड़ देना। जैसे ही ब्रोकअप his relationship, कि उसने ब्रोकअप कर दिया मतलब रिश्ता तोड़ दिया अपना रिलेशनशिप विद हर, उसके साथ। अगला देखिए टुकड़े टुकड़े करना, जैसे blacksmith breaks up iron rod, blacksmith ने ब्रेकअप कर दिया मतलब टुकड़े टुकड़े कर दिए आयरन की रोड के, आयरन की लोहे की छड़ के। तो इस तरह से ये ब्रेक के हो गए स्टूडेंट्स। सात है वैसे बहुत सारे यानी ब्रेक से बनने वाले हैं, लेकिन एग्जाम में आने वाले जो इंपॉर्टेंट जो phrasal verb बनती है वो सात बनती है। अगला देखिए ब्रिंग। ब्रिंग का मतलब देखिए अलग होता है वर्ब का, लेकिन phrasal verb इससे अलग अलग बनेगी। जैसे ब्रिंग अबाउट, ब्रिंग अबाउट का मतलब होता है सिद्ध करना। जैसे the lawyer has brought about, has के साथ थर्ड फॉर्म लगेगी कि लॉयर ने ब्रोट अबाउट सिद्ध कर दिया दैट की his client is not accused of theft, कि उसका जो क्लाइंट है वो किसका अक्यूज नहीं है, यानी चोरी का यानी कि अक्यूज नहीं है। तो अब अगला देखिए ब्रिंग आउट। ब्रिंग आउट का मतलब दो अर्थ निकलता है, एक तो परिचय कराना और एक संपादन करना। जैसे I bring out, मैंने परिचय करवाया मेरे ओल्ड फ्रेंड का, टू किससे, my mother से। अगला देखिए किसी चीज़ का एडिशन करवाना, संपादन करवाना, जैसे she will bring out the new edition of her book, कि वह अपनी जो बुक है उसका न्यू एडिशन को ब्रिंग आउट करेगी, संपादन करेगी। अगला देखिए ब्रिंग फोर्थ का मतलब होता है जन्म देना या उत्पन्न करना। अगला देखिए ए लिटरेट मदर, एक पढ़ी लिखी जो माँ है वो ब्रिंग्स फोर्थ मतलब जन्म देती है किसको, एन इंटेलिजेंट चाइल्ड को। अगला very important hard works brings forth success, कि हार्ड हार्ड वर्क है वो ब्रिंग्स फोर्थ मानी उत्पन्न करता है, जन्म देता है किसको, सक्सेस को। वेरी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम्पल। अब आगे देखिए bring up very very important, पालन पोषण करना। जैसे the tiger king was brought up by an English nanny, कि टाइगर किंग का ब्रॉट अप किया गया, पालन पोषण किया गया किसके द्वारा, इंग्लिश नैनी के द्वारा, अंग्रेज धाई के द्वारा। अगला देखिए ब्रिंग इन, ब्रिंग इन का मतलब होता है कमाना। जैसे ही ब्रिंग्स इन, वह कमा लेता है twenty thousand rupees in a month, एक महीने में बीस हज़ार रुपये कमा लेता है। अगला देखिए कैरी का अर्थ देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, कैरी आउट का मतलब आज्ञा का पालन करना। जैसे the police constables carry out the orders of the inspector, कि पुलिस कांस्टेबल ने कैरी आउट किया, पालन किया आज्ञा का, किसकी, द ऑर्डर ऑफ इंस्पेक्टर का। अगला है कैरी ऑफ, कैरी ऑफ का मतलब होता है बलपूर्वक हटाना। जैसे the municipality is carrying off, कि जो नगर पालिका है वो बलपूर्वक हटा रही है एनक्रोचमेंट को, अतिक्रमण को। अगला कैरी थ्रू मतलब पूरा करना। जैसे my friend has carried through the work alerted to him, यानी कि मेरे फ्रेंड है वो यानी कि पूरा कर लेता है उस काम को जो अलर्ट करता है उसे, जो उसे सचेत करता है। अगला देखिए carry on, very very important, carry on का मतलब जारी रखना, कि you can carry on your work, आप अपने वर्क को कैरी ऑन रख सकते हो विदाउट फियर, बिना कोई भय के। अगला देखिए कम, कम का मतलब होता है अलग होता है, कम का मतलब आना होता है, लेकिन phrasal verb अलग हो जाएगी। जैसे कम अबाउट का मतलब घटित होना, कि एन अनस्पीकेबल इवेंट, एक नए बोलने वाली, नए कहने वाली घटना हैज कम अबाउट घटित हो गई विद हर, उसके साथ। अगला देखिए कम ऑफ, कम ऑफ का मतलब संपन्न होना। The function comes off next Sunday, ये जो फंक्शन है कम्स ऑफ होगा मतलब संपन्न होगा कब, अगले संडे को। कम अक्रॉस का मतलब संयोग से मिल जाना। तो देखिए सम स्टूडेंट्स केम अक्रॉस, कई जो स्टूडेंट्स है, कुछ स्टूडेंट्स है वो केम अक्रॉस मतलब संयोग से मिल गए, मी मुझसे एट रेलवे स्टेशन पे। अगला है कम अप मानी चढ़ना, जैसे दे केम अप, वे चढ़ गए एक मैंगो ट्री पे, टू प्लक द मैंगोज, क्या तोड़ने के लिए, मैंगो तोड़ने के लिए। अगला कम अलोंग, कम अलोंग का मतलब किसी के साथ में आना। तो जैसे Divya came along her friend, Divya किसके साथ आई, अपने फ्रेंड के साथ। अगला देखिए गेट का, गेट का सबसे महत्वपूर्ण जो है देखिए गेट अप मतलब उठना, सी गेट्स अप, वह उठती है अर्ली इन द मॉर्निंग. उसके बाद देखिए get away, very very important है भाग जाना, कि Evans get away from the prison, कि इवांस है वो जेल से गेट अवे हो गया, भाग गया। गेट थ्रू बहुत इंपॉर्टेंट है, अंत करना या सफल होना। तो एक ऊपर वाला जो एग्जाम्पल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एक तो सफल होना और एक अंत करने के अर्थ में। जैसे ही वर्कड हार्ड, कि वह बहुत कठिन मेहनत किया उन्होंने, to get through the examination, यानी एग्जामिनेशन में सफल होने के लिए। अगला देखिए, the prime minister decides, prime minister ने निश्चय किया टू गेट थ्रू, अंत करने का, किसका, द पॉवर्टी, गरीबी का। अगला देखिए पुट, पुट का बहुत महत्वपूर्ण यानी कि रहने वाले हैं, एक जो पूछा जाएगा उनमें पुट से पूछे जाने की संभावना है। जैसे पुट ऑन, पुट ऑन का मतलब वस्त्र पहनना। जैसे M Hemal had put on, M Hemal ने पहने थे party wear dress on his last lesson, अपने लास्ट लेसन में। अगला देखिए पुट ऑफ का मतलब होता है स्थगित करना, पुट ऑफ मतलब स्थगित करना। जैसे the match was put off, match है वो पुट ऑफ हो गया, स्थगित हो गया ड्यू टू बैड वेदर, किसके कारण, बैड वेदर के कारण। अगला है पुट आउट, पुट आउट का मतलब बुझाना। जैसे would you please put out, क्या आप प्लीज़ करके मेहरबानी करके पुट आउट करोगे, बुझाओगे, ऑल द लाइट्स, सभी लाइट। पुट अप का मतलब होता है एक तो प्रस्तुत करना और एक ठहरना या रुकना। जैसे the matter was put up, matter को यानी कि प्रस्तुत किया गया बिफोर द ऑफिसर, किसके सामने, ऑफिसर के सामने। आगे देखिए he will go to Jaipur, वह जयपुर जाएगा एंड पुट अप ठहरेगा, कहाँ ठहरेगा, इन ए होटल, एक होटल में। तो रुकना या ठहरने के अर्थ में पुट अप का अर्थ होगा। पुट डाउन, पुट डाउन का मतलब विद्रोह को दबा देना। जैसे द आर्मी ने पुट डाउन कर दिया द राइट्स मानी विद्रोह को, यानी कि जो विद्रोह हो रहा था उसको आर्मी ने पुट डाउन कर दिया, दबा दिया। The king was able to put down, कि राजा एबल था पुट डाउन करने के लिए, द रिबेलियन मतलब जो विद्रोह कर रहे थे उनको यानी कि दबाने के लिए राजा क्या था, एबल था। अगला देखिए पुट फोर्थ मानी निकालना। जैसे trees put forth new leaves in spring, trees है वो पुट फोर्थ निकालता है नई पत्तियां इन स्प्रिंग, कौन सी ऋतु में, बसंत ऋतु में। आगे देखिए टर्न जो कि लास्ट है, दो ही है इसमें महत्वपूर्ण। टर्न अवे मतलब वापस भेजना, जैसे he has turned away for application, उस उसे दोबारा भेजा गया एप्लीकेशन के लिए। और टर्न डाउन जो कि सबसे महत्वपूर्ण है मतलब इनकार करना। The principal turn down the request of the students, कि प्रिंसिपल ने स्टूडेंट्स की जो रिक्वेस्ट थी उसको टर्न डाउन कर दिया, इनकार कर दिया। तो स्टूडेंट्स अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो Sajid Sir Badet Telegram channel से आप डाउनलोड कर सकते हो। और वीडियो को आप लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों में शेयर्स और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.